प्यारे बच्चों नमस्कार। देखिए आपका अंग्रेजी का जो पेपर है इस बार बिल्कुल ऐसा ही आने वाला है। कारण यह है 2022 में जैसा आया था सेम वैसा ही 2023 में आने वाला है, तो इससे एक परसेंट भी इधर उधर नहीं होगा। आराम से इसको समझने की कोशिश कीजिए, पूरा पैटर्न समझिए, ऐसा ही आएगा। इसके अलावा मतलब मैं गारंटी लेता हूं एकमात्र डिफरेंस नहीं होगा, एक परसेंट मात्र भी। जैसे यहां पर लिखा है चार पेज हैं, ऐसे पेज लिखा होगा। यहां पर आपको रोल नंबर, यहां पर अपना नाम डालना होगा, यहां पर सिग्नेचर करेंगे आपके कक्ष निरीक्षक। आपका जो कोड है कॉपी में ये भरना होगा तीन सौ सोलह आर डबल ई। आया हुआ पेपर है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय, सौ का पूर्णांक होगा। First fifty minute are allotted to the candidates for reading the question paper. All question are compulsory. Marks are indicated against question, यानी आपके अंक प्रश्नों के सामने हैं। जैसे हमने कहा था आपको कि life is not a bed of roses but a bed of thorns. It is full of dangers and difficulties. They have to be every, uh, overcome if we are to succeed in life. देखिए, तो ये मानव जीवन पर आधारित एक गद्यांश आएगा। ये पैसेज आया था, इस पैसेज के नीचे आपके उत्तर दिए हुए थे, सॉरी प्रश्न दिए हुए थे। इन प्रश्नों के उत्तर आपको देना था। पंद्रह नंबर, जैसा हमने बोर्ड द्वारा दिया गया पेपर दिखाया है सेम वैसा ही है ये। पंद्रह नंबर के आपके पैसेज दिए हुए हैं और पंद्रह नंबर के पैसेज मैं इनको थोड़ा सा हल कराने की कोशिश करता हूं। तो कहता है कि life is not bed of roses, जीवन गुलाबों की फूल की सेज नहीं है, गुलाबों की सेज नहीं, गुलाब के फूलों की सेज नहीं है, but a bed of thorns, लेकिन बल्कि कांटों की सेज है। जीवन गुलाब के फूल की सेज नहीं है बल्कि कांटों की सेज है। It is full of dangers and difficulties, यह खतरों और कठिनाइयों से भरा है। क्या जीवन, जिंदगी, they have to be overcome if we are to succeed in life. यदि हमें जीवन में सफल होना है तो उन्हें दूर करना होगा। They have to be overcome, overcome if we are to succeed in life. अगर हमें जीवन में सक्सेस बनना है, एक मोटिवेशनल स्पीच है ये, अगर जीवन में सक्सेस बनना है तो उन्हें हमें क्या करना होगा, उन कठिनाइयों को दूर करना होगा, ओवरकम करना होगा। In the race of life, जीवन की भागा दौड़ी में या जीवन की रेस में या जीवन की दौड़ में, we should not be afraid of the risk which is but but natural.
मतलब हमें, हमें उस जोखिम से, उस रिस्क से नहीं डरना चाहिए जो नेचुरली है, जो स्वाभाविक है। We should not be afraid of the risk. हमें उस रिस्क से नहीं डरना चाहिए which is but, uh, natural, क्योंकि वो एक क्या है, वो एक स्वाभाविक है। जो स्वाभाविक है उससे नहीं डरना चाहिए, वो तो होना ही है, सबके जीवन में होता है। और success in any work in life goes to those person who welcome risk. जो रिस्क का स्वागत करता है, यानी जीवन में किसी भी कार्य में सफलता उन्हीं व्यक्तियों को मिलती है जो जोखिम का स्वागत करते हैं। Who welcomes risk, जो रिस्क का स्वागत करते हैं। Success in any work in life goes to the, to those persons, उन, उन लोगों के जीवन में सफलता मिलती है जो रिस्क का स्वागत करते हैं। अगर रिस्क नहीं तो सक्सेस नहीं। Science would not have made such wonderful achievements if our scientists had not risked their lives and their lives and comforts. समझिए, अगर हमारे वैज्ञानिकों ने अपने जीवन और सुख सुविधाओं को जोखिम में नहीं डाला होता तो विज्ञान इतनी अद्भुत विचित्र उपलब्धियाँ हासिल नहीं कर पाता। The more difficult a work is, the harder should be our efforts to perform it. यानी कोई कार्य जितना कठिन होता है उसे करने के लिए हमारे प्रयास भी उतने कठिन होने चाहिए। जितना कार्य कठिन उतने प्रयास भी कठिन होने चाहिए। Life is not a smooth sailing. जीवन एक सहज सेलिंग अर्थात नौकायत नहीं, नौका चलाना नहीं है। Petty difficulties frighten a weaker heart who is not prepared to take a risk. यानी जीवन एक सहज नौका चलाना ना, नहीं है। छोटी-छोटी मुश्किलें उस कमजोर दिल को डरा देती हैं जो जोखिम उठाने को तैयार नहीं। But brave hearts achieve fame and honour because they enjoy taking risk. क्योंकि बहादुर दिल जो होते हैं वे फेम, प्रसिद्धि और ऑनर, सम्मान को प्राप्त करते हैं क्योंकि they enjoy taking risk, क्योंकि उन्हें आनंद आता है रिस्क लेने में। In short, risk bring success and work miracle. अंततः यही कहेंगे संक्षेप में, जोखिम सफलता लाता है और चमत्कार करता है, तो रिस्क लेना चाहिए। How is man's life, आदमी का जीवन कैसा है? तो man's life, man's life is not a simple, ठीक है, आदमी का जीवन क्या है? Man's life is not, man's life is not a simple, is not easy, it is full of danger, difficulties and risk. बात समझ में आई? नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि what should we do succeed in life, यानी हमें लाइफ में सक्सेस होने के लिए क्या करना चाहिए? तो दे, अ, मतलब अब यहां पर देखो हमें कीवर्ड सक्सीड वाला कहां मिल रहा है, यहां पे मिल रहा है। They have to overcome, we are to succeed in life. यानी किनको दूर करना चाहिए, डिफिकल्टीज को, dangers and difficulties we have to overcome if we are to succeed in life. कुल मिला के टू सक्सीड इन लाइफ ऐसे लिखेंगे आप, सिंपल सा, to succeed in life we should take risk and sacrifice comfort. सबसे अच्छा रहेगा क्या, to succeed in life we should take risk and sacrifice comfort. यानी हमें रिस्क लेना चाहिए और कंफर्ट जो हमें आराम है वो छोड़ देना चाहिए। क्या करने के लिए, सक्सेस होना चाहिए। Who are frightened by petty difficulties, तो वीकर हार्ट्स, आपने यहां देखा, यहां पर लिखा है वीकर हार्ट्स, आपको मिला होगा, ये देखिए यहां पे weaker hearts, weaker hearts, weaker hearts, ये देखिए petty difficulties frighten a weaker heart. Simple सा पेपर, बहुत कठिन नहीं आता, बहुत कठिन पढ़ने की कोशिश मत करो, सिंपल आता है और बहुत बड़े-बड़े पैसेज भी नहीं आएंगे, वो तो आपको, अ, बुक्स में, क्वेश्चन बैंक्स में बहुत लंबे लंबे पैसेज दिए होते, इतने लंबे नहीं आते। देखो यहां पर तीन, तीन, छह, तीन, नौ, तीन, मतलब दस, दस बारह लाइन का, पंद्रह लाइन का, खींच के बीस लाइन का पैसेज होगा, इससे बड़ा नहीं होगा, गारंटी मेरी। ये, ये वो अलग बात है, वो किताब में छापने वाले बीस बीस लाइनों का, सौ सौ लाइनों छाप दिए हैं, इतना पढ़ेंगे आप तो तीन घंटे पढ़ने में चले जाएंगे, तो दस लाइन बहुत है, पंद्रह लाइन का पैसेज आएगा, उसी पे आधारित क्वेश्चन होंगे। तो यहां वीकर हार्ट लिखा है, तो आप लिखेंगे weaker hearts who are not prepare to take risk are frightened by petty difficulties, हो जाएगा ये। फिर what do, uh, what do brave hearts achieve, अब यहां ब्रेव हार्ट्स के बारे में लिखा है, बट ब्रेव हार्ट्स अचीव, तो यहां लिखेंगे brave heart achieve fame and honour because they enjoy, enjoy taking risk, यहां पे आंसर हो जाएगा। फिर कहता है which word in the passage is the opposite of artificial, तो आर्टिफिशियल का अपोजिट होता, होता है नेचुरल, ठीक है, नेचुरल। आर्टिफिशियल मतलब होता है क्या, कृत्रिम, और नेचुरल मतलब प्राकृतिक। Which word in the passage means fear, fear का मतलब फ्राइटेंड, आफ्रेड, ठीक है, आफ्रेड होगा, आफ्रेड फेयर मतलब भय और आफ्रेड माने डरना। Write the adjective form of miracle, तो मिरेकल का मिरेकुलस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मिरेकुलस, ठीक है, मैं ये हो जाएगा, हो गया। सेक्शन बी आपका आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, आर्टिकल।
100 टू 150 वर्ड्स, यानी 100 से 150 शब्दों में 10 नंबर आपको पक्के करने हैं। Rising prices, prices, social levels, importance of game, इस तरह तमाम आपके आर्टिकल हैं, ऐसे हैं, वो आ सकते हैं। Write letter to editor a national daily conveying your concern on growing prices of diesel and petrol, ठीक है। Write letter to principal your college, 10 number में लेटर एप्लीकेशन भी आना है। सेक्शन सी आपका ग्रामर आएगा, गवर्नमेंट बाय वन पर्सन, तो ये क्या होता है, केवल एक ही व्यक्ति का जब शासन चलता है तो उसे डेमोक्रेसी नहीं कहते, ब्यूरोक्रेसी नहीं कहते, अरिस्टोक्रेसी नहीं कहते, ऑटोक्रेसी नहीं कहते, क्या कहते क्या हैं? ये होता है ऑटोक्रेसी, ठीक है, ऑटोक्रेसी होता है। ये फूल्स पैराडाइज, फूल्स पैराडाइज का मतलब क्या होता है बताइए? ये फूल्स पैराडाइज, फूल्स पैराडाइज का मतलब क्या होता है? तो गवर्नमेंट बाय वन पर्सन का ऑटोक्रेसी हो जाएगा, यहां पर लगा भी है फूल्स पैराडाइज टू लिव, इसका हो जाएगा to live in the state of enjoyment based on false beliefs of horse और हो, होप्स। सिनोनिम्स यानी पर्यायवाची बतानी है क्रूअल का। क्रूअल मतलब होता है निर्दयी, तो मर्सीलेस माने निर्दयी होता है। कुछ बच्चे काइंड लगा देंगे, कहेंगे जल्दबाजी में काइंड मतलब दयालु होता है, तो ये हो जाएगा antonyms. Mohan is more taller than Ram, तो मोर टालर देन नहीं, यहां पे टालर लगा है तो मोर लगाने कोई औचित्य नहीं, तो गलती मोर में है। The antonym of optimistic, optimistic का पेसिमिस्टिक हो जाएगा एंटोनिम, ठीक है। फिर आपका आज आ जाएगा डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। अब ग्रामर पोर्शन मुझे नहीं आता है, इसके लिए क्षमा चाहेंगे, आप जो है इसको आराम से देख लीजिएगा और अनुवाद भी बना लीजिएगा। फिर आपका सेक्शन डी आएगा, लेकिन आएगा सेम ऐसा पेपर, आप ये मान लो बिल्कुल 100%। शेयर कर दो यार, बहुत ज्यादा लोगों तक पहुंच जाए। 40 वर्ड में आपको प्रोज के 4 क्वेश्चन आएंगे, 4 क्वेश्चन में से एक, दो क्वेश्चन का आपको आंसर देना होगा, 4 4 8 नंबर में। What happened to the rat trap seller in the in the woods and why did Gandhi ji chide the liars? Why did the peddler consider the world as a rat trap? What did the instructor do to train Douglas? ठीक है, answer one of the following questions, 80 words, 80 शब्दों में देना है एक प्रश्न का उत्तर। 7 नंबर में प्रोज का ये आपका होगा, क्वेश्चन पे, सॉरी क्वेश्चन ये पे, प्रोज का होगा। What was the scene inside the class when Franz reached the school? What conditions compelled Saheb to wander in the streets of Delhi for रैग पिकिंग, ठीक है। फिर आपका एक आएगा स्टेंजा यानी कि पद्यांश यानी कि एक पोएम आएगा। इस पोएम के नीचे आपके तीन प्रश्न होंगे, तीन प्रश्न होंगे, छह नंबर के होंगे। पोएम को पढ़ना होगा। एक thing of beauty is a joy forever, its loveliness increase increases, it will never pass into nothingness but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. How does a thing of beauty make a lasting impression? तो ये तीनों प्रश्न आपको करने होंगे। फिर सेंट्रल आइडिया चार नंबर में आएगी, keeping quiet, my mother at 60, Aunt Jennifer's tiger. Answer the following question in about 40 words. ठीक है, how did Charlie enter the third level? यहां पे आपके सप्लीमेंट्री रीडर के दो प्रश्न आएंगे, यहां पे जो चार चार नंबर में शॉर्ट होंगे और सात नंबर में दो एक प्रश्न आपको करना होगा, दो आएंगे। ठीक है, टाइगर किंग से आया है। तो अब आपका ये पेपर यहीं पर समाप्त होता है। ठीक है, तो ये पेपर आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होने वाला है, तो इसलिए इसी पेपर को आधार मान करके आपको पढ़ना होगा। शुक्रिया, आप एक बार इसे शेयर अवश्य कीजिएगा।